हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज बनाऊंगी तुरई की एक मज़ेदार सी सब्ज़ी जिसमें बहुत ही कम मसाला जाता है, बहुत हेल्दी भी होता है। इसको बच्चे भी खा सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा क्रीमी टेक्सचर का होता है। इसको आप रोटी, राइस किसी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत ही कम मसाले में होता है। इसके लिए मैंने तुरई को अच्छे से साफ करके काट के रख लिया है। अभी गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे और थोड़ा तेल डाल देंगे। मैंने यहाँ पे सरसों के तेल का यूज़ किया है, आप चाहे कोई सा भी तेल ले सकते हैं। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो याद रखिए काला जीरा डालना है, ये आप स्किप मत करिएगा क्योंकि इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। उसके बाद एक बड़े साइज़ के प्याज को मैंने बारीक काट के डाल दिया है और इसको थोड़ा कुक करेंगे जब तक कि प्याज थोड़ा लाइट ब्राउन कलर का हो जाए। मीडियम फ्लेम पे ही कुक करेंगे। अच्छे से प्याज को कुक करेंगे जब तक कि वो लाइट ब्राउन कलर का हो जाए। उसके बाद एक आलू को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है और तुरई को भी छोटे-छोटे पीसेस में कट करके मैंने डाल दिया है। और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, थोड़ा सा एक पिंच के बराबर हल्दी डालेंगे, अच्छे से मिलाएंगे। इस टाइम पे फ्लेम को थोड़ा हाई कर लेंगे क्योंकि तुरई में बहुत सारा पानी होता है। और इसको अभी ढक लेंगे। ढक के फ्लेम को हाई में पाँच मिनट कुक करेंगे। उसके बाद फिर से मिलाएंगे, थोड़ा ऊपर नीचे करके अच्छे से कर देंगे ऊपर नीचे। उसके बाद फिर से ढक लेंगे और इस टाइम पे अभी फ्लेम मीडियम करेंगे। वो साइड में अब उसका मसाला भी तैयार करेंगे। इसीलिए एक ब्लेंडिंग जार में मैंने पपी सीड और जिंजर ले लिया है, अदरक ले लिया है, प्याज और थोड़ा काजू और दो ग्रीन चिलीज और थोड़ा पानी लेके इसका फाइन सा पेस्ट बनाएंगे। देखिए ये पूरा पेस्ट हो गया है। थोड़ा सा पानी डाल के ही बनाएंगे, नहीं तो आपका पेस्ट फाइन नहीं होगा। अभी इस स्टेज पे देखिए सारे वेजिटेबल आधे आधे पक गए हैं, मैक्सिमम सिक्सटी परसेंट पक गए हैं। इसी स्टेज पे हम वो काजू और पोस्तों का पेस्ट दे देंगे। वही ब्लेंडिंग जार में थोड़ा सा पानी मिला के मैंने दे दिया है, थोड़ा सा मिला लेंगे। फ्लेम हाई रखेंगे। और अभी थोड़ा सा देखिए दही को मैंने ले लिया है। आप चाहे तो दही स्किप भी कर सकते हैं, मगर मुझे थोड़ा टेस्ट बैलेंस करना था इसलिए मैंने दही डाल दिया। ये कोई ज़रूरी नहीं है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए अभी हम अच्छे से मिला के इसको फिर से ढक के दस से बारह मिनट पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे।
दस से बारह मिनट के बाद ये एकदम देखिए पूरा एकदम हो गया है और बहुत क्रीमी होता है। बहुत इसको बच्चे भी आराम से खा लेते हैं क्योंकि उनको वो कुरमा की तरह, कोरमा की तरह टेस्ट आता है इसका। देखिए कितना शानदार, इतना हेल्दी, बहुत ही टेस्टी होता है। आप रोटी राइस किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो आप लोगों को अगर मेरी वीडियोस अच्छे लगते हैं तो बिना सब्सक्राइब किए ना जाइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक मज़ेदार सी वीडियो में। बाय।